Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं अभिलाष और आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट निबंध को, और ये निबंध होगा आपदा प्रबंधन पर। ठीक है, आप इसको जरूर तैयार करिए, आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है ये, स्पेशली SSC JHT SHT tier 2 के लिए। ठीक है, इसको आप जरूर तैयार कर सकते हो और इसी कंप्लीट प्लेलिस्ट को वॉच कर लेना, जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सभी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। राइट दोस्तों, और इसके साथ ही साथ आप इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको hindi और English दोनों ही मिल जाएंगी। आपको दोनों ही बुक्स को ले लेना है। यहाँ पर आपको विद इन वर्ड लिमिट सारे सारे टॉपिक्स मिलेंगे। अराउंड 500 वर्ड्स में सारे टॉपिक्स को कवर किया गया है और लेटेस्ट पैटर्न पर सारे टॉपिक्स आपको मिलेंगे। और जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, जो लेटेस्ट टॉपिक है, रीसेंट टॉपिक्स है, वो भी इसमें मिलेंगे। साथ ही साथ जो ट्रेडिशनल टॉपिक्स है वो भी आपको मिल जाएंगे इस बुक में। राइट, और लोएस्ट कॉस्ट में बुक आपको मिल जाएगी, एडिशनल 30% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स पे इन बुक्स को ले सकते हो। राइट फ्रेंड्स, और अपने एग्जाम को और अच्छे से तैयार कर सकते हो। राइट, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास। इंट्रोडक्शन से शुरुआत करेंगे, कैसे इस टॉपिक को एक्सप्लेन करोगे देख लेते हैं। तो प्राचीन काल से मनुष्य विभिन्न प्रकार के प्राकृतिक आपदाओं से पीड़ित है। भूकंप, बाढ़, चक्रवात या ज्वालामुखी विस्फोट हो, मनुष्य को हमेशा किसी न किसी प्रकार की प्राकृतिक आपदा का डर लगा रहा है। आज हम अपने पूर्वजों से वैज्ञानिक और तकनीकी रूप में बेहतर हैं। ठीक है, यहाँ पर आप दोस्तों इस तरह शुरुआत कर सकते हो कि प्राचीन काल से जो मनुष्य हैं उनमें किसी न किसी तरह के प्राकृतिक आपदाओं से पीड़ित रहे हैं, और चाहे वो भूकंप हो, बाढ़ हो, चक्रवात हो या फिर ज्वालामुखी विस्फोट हो, हमेशा जो है किसी न किसी प्रकार की प्राकृतिक आपदा का डर लगा रहता है। राइट, और यहाँ पर आप इस तरह से शुरुआत कर सकते हो। उसके बाद देखो, आज हम अपने पूर्वजों से वैज्ञानिक और तकनीकी रूप में बेहतर हैं। ठीक है, यानी हम साइंस, साइंस और टेक्नोलॉजी में काफ़ी ज़्यादा एडवांस है अपने पूर्वजों से। राइट, विज्ञान में प्रगति ने वास्तव में कई आपदाओं की भविष्यवाणी करने में मदद की है और उनमें से कुछ को नियंत्रित करने के तरीकों को खोजा है। ठीक है, यहाँ पर आप बता सकते हो वैज्ञानिक विज्ञान में प्रगति होने से क्या है कि जो आपदाएं हैं उनकी भविष्यवाणी करना, यानी उनका पूर्वामिन-, पूर्वानुमान लगाना काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया है। ठीक है, और कुछ यहाँ पर जो है उनको नियंत्रित करने के तरीकों को भी खोजा जा सका है। ठीक है, यानी कि किसी भी तरह की अगर प्राकृतिक आपदा आती है तो ऐसे कई सारे तरीके हैं जिसकी, जिसको अपना के हम उनके, उनके, उनको नियंत्रित कर सकते हैं। राइट, हालांकि आज भी प्राकृतिक आपदाओं से होने वाली क्षति बहुत बड़ी है। ठीक है, यहाँ पर आप बता सकते हैं कि जो प्राकृतिक आपदाएं हैं उससे जो क्षति होती है वो काफ़ी ज़्यादा लार्ज होती है, काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है। राइट, हमारे पारिस्थितिकी तंत्र में संतुलन बनाए रखने के प्रयास के बिना प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग किया जाता है।
राइट। जैसे कि हमारी पारिस्थितिक तंत्र है, यानी जो हमारा इकोसिस्टम है उसमें बैलेंस बनाए रखने का प्रयास किया करना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक उपयोग किया जाता है, ठीक है, जिससे कि जो हमारा इकोसिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाता है, राइट। तो इस तरह की सिचुएशन आप यहाँ पर इसके बारे में लिख सकते हो, उस तरह का यहाँ पर प्रभाव जो पड़ रहा है उसके बारे में लिख सकते हैं, राइट। आगे दोस्तों मूव करते हैं हम लोग बॉडी सेक्शन में कि कुछ हद तक विज्ञान ने मनुष्यों को अनुमान की मात्रा, नुकसान की मात्रा सीमित करके प्राकृतिक आपदाओं से निपटने में मदद की है, ठीक है। यानी विज्ञान के माध्यम से हम जो है प्राकृतिक आपदाओं से निपट सकते हैं, उससे होने वाली जो नुकसान है उसकी कमी को कम कर सकते हैं, मतलब उसकी मात्रा को कम कर सकते हैं, राइट। प्राकृतिक आपदा न केवल भौतिक संपत्ति के नुकसान में बल्कि शारीरिक और मानसिक पीड़ा का भी कारण बनती है, ठीक है। यानी प्राकृतिक आपदा अगर आएगी तो उससे भौतिक संपत्तियों का तो नुकसान होगा ही होगा, साथ ही साथ शारीरिक और मानसिक पीड़ा का भी कारण बनती है। तो ये सभी, ये तो कॉमन चीज़ है जो आप लिख सकते हो, क्योंकि जब प्राकृतिक आपदा होगी तो उससे जान माल का भी नुकसान होता है और संपत्ति का भी नुकसान होता है, जिससे मानसिक पीड़ा उत्पन्न होती है, राइट। आपदा के बाद भी पीड़ितों को अल्पकालिक और दीर्घकालिक राहत प्रदान करने के प्रयास आमतौर पर प्रशासनिक हस्तक्षेप से बाधित होते हैं, ठीक है। यानी जो पीड़ित जो होते हैं आपदा के बाद जो है पीड़ित है उनको उनको अल्पकालिक और दीर्घकालिक राहत दी जाती है, तो उसमें भी जो प्रशासनिक हस्तक्षेप है इसके कारण इसको बाधा पहुंचती है, ठीक है। तो ये भी आप यहाँ पर बता सकते हो, राइट। प्राकृतिक आपदाएं वास्तव में हमारे नियंत्रण में नहीं है, ठीक है। यानी एक्चुअल में अगर हम बात करें तो प्राकृतिक आपदाओं को हम कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन इनके इम्पैक्ट को कम कर सकते हैं, राइट। तो वही आप यहाँ पर लिख सकते हो कि प्राकृतिक आपदाएं वास्तव में हमारे नियंत्रण में नहीं हैं, लेकिन अगर हम इस बात पर अधिक ध्यान देते हैं कि हम पर्यावरण को कैसे प्रभावित कर रहे हैं तो कई आपदाएं नहीं होती या उनके प्रभाव को कम किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप दोस्तों बता सकते हैं कि हमें इस पर फोकस करना है कि हम पर्यावरण पे किस तरह से प्रभाव डाल रहे हैं। अगर हम इन चीज़ों पे फोकस करेंगे तो कई आपदाएं अपने आप जो है टल जाएंगी और कम से कम उनके प्रभाव को तो कम किया जा सकेगा, राइट। तो यहाँ पर आप इसके बारे में लिख सकते हो इस तरह से। इसके बाद देखो, अकेले तकनीकी आपदाओं के कारण होने वाले नुकसान को सीमित करने के लिए पर्याप्त नहीं है। जल्द से जल्द जितना संभव हो सके राहत देने के लिए तत्काल कार्रवाई आवश्यक है, ठीक है। यानी कि केवल तकनीकी जो है, केवल टेक्नोलॉजी जो है आपदाओं के कारण जो नुकसान हुआ है उसको सीमित नहीं कर सकती। इस अगर आपदा होती है तो उसके बाद क्या है, राहत पैकेज भी होते हैं, राहत देने के लिए तत्काल कार्रवाई भी आवश्यक की जानी चाहिए, ठीक है, जिससे कि जो जो नुकसान है उसको काफ़ी कम किया जा सके, राइट। तो यहाँ पर आप इस तरह से इसके रिगार्डिंग लिखोगे। इसके बाद दोस्तों आगे हम लोग मूव करते हैं।
वर्तमान समय में वैज्ञानिक और तकनीकी शोध के फलस्वरूप आपदाओं का अध्ययन विश्लेषण किया जा रहा है। ठीक है, यानी वर्तमान समय में वैज्ञानिक या फिर तकनीकी शोध के फलस्वरूप यानी टेक्नोलॉजी का भी यूज़ किया जा रहा है, साइंस और टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जा रहा है ताकि आपदाओं को का अध्ययन किया जा सके, उनकी स्टडी की जा सके और उनको उनको बेसिकली एनालिसिस किया जा सके, विश्लेषण किया जा सके इनका, राइट। भूगर्भ विज्ञान, मौसम विज्ञान, जलवायु विज्ञान, समुद्र विज्ञान आदि के माध्यम से अनेक आपदाओं का पूर्वानुमान लगाने, लगाया जाने लगा है। ठीक है, यानी अलग अलग तरह की स्टडी से अलग अलग तरह के अध्ययन से, आपदाओं के अध्ययन और विश्लेषण से जो है हम इनका पूर्वानुमान लगा सकते हैं और पूर्वानुमान लगा के घोषणा कर सकते हैं, तो जिससे कि उनका जो इम्पैक्ट है उसको कम किया जा सके, राइट। तो यहाँ पर आप इसके रिगार्डिंग यहाँ पर लिखोगे इस तरह से। इसके बाद देखो आगे मूव करते हैं। इसी के साथ सूचना और संचार तंत्र भी अत्यधिक विकसित होने के कारण दुनिया के किसी भी भाग में चेतावनी देना संभव हो गया है। इस संबंध में अनुमान, पूर्वानुमान और चेतावनी दी जाती है। ठीक है, यानी कि अगर किसी भी तरह की कोई संभावना होती है किसी भी प्राकृतिक आपदा की, तो हम सूचना और संचार तंत्र के माध्यम से जो है, टेलीकम्युनिकेशन के माध्यम से जो है हम दुनिया भर में चेतावनी इशू कर सकते हैं, यानी जो है हर तरह की चेतावनी दे सकते हैं। और अनुमान, पूर्वानुमान और चेतावनी दी जा सकती है समय पर, ताकि जो उसका इम्पैक्ट है, जो प्रभाव है, उसको कम किया जा सके किसी भी तरह की आपदा का, राइट। तो यहाँ पर इस तरह से दोस्तों आप लिखोगे इसमें। इसके बाद देखो, अनुमान सामान्यतः सांख्यिकी अथवा अन्य घटनाक्रम के सिद्धांत पर आधार पर होता है, जो पूर्व की घटनाओं के आधार पर होता है तथा यह औसत संभावनाओं को प्रकट करता है। ठीक है, यानी जो भी अनुमान लगाया जाता है वो सांख्यिकी यानी जो स्टैटिस्टिक्स है उसके बेसिस पे किया जाता है या फिर घटनाक्रम के सिद्धांत पे किया जाता है। ठीक है, ताकि जो पूर्व की घटनाओं पे और ये पूर्व की घटनाओं पे आधारित होता है, यानी जो पहले हुआ था उसी के बेस पर आकलन किया जाता है। ठीक है, और ये जो संभावनाएं होती है औसत संभावनाएं होती हैं, यानी इनके होने और ना होने का एक तरह से एवरेज मान के चलते हैं कि अगर कोई संभावना किसी चीज़ की आपदा की है या नहीं है, राइट। तो इस तरह से यहाँ पर आप इसके बारे में लिख सकते हो बेस्ट तरीके से, और यहाँ तक आई होप आपको समझ में आ रहा होगा अच्छे से, राइट। आगे दोस्तों मूव करते हैं हम लोग कंक्लूजन की ओर। इसके बाद देखो, जबकि पूर्वानुमान अनेक आंकड़ों, मानचित्र या अन्य सूचनाओं के विश्लेषण पर आधारित होता है, जिनमें घटना के विभिन्न क्रमों के आधार पर पर्यावरण आपदा के संबंध में अनुमान लगाया जाता है। ठीक है, अब पूर्वानुमान की बात हो रही है, यहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे कि जो अनुमान है, अनुमान जो लगाया जाता है वो किसके बेसिस पे लगाया जाता है, जो प्रीवियस फैक्ट होते हैं, जो प्रीवियस घटना हुई है उसके बेसिस पे अनुमान लगाते हैं। जबकि पूर्वानुमान क्या होता है, ये आंकड़ों, मानचित्र, अन्य सूचनाओं के बेस पर होता है। ठीक है, और उसी के आधार पे हम जो है किसी भी प्राकृतिक आपदा का अनुमान लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप बता सकते हैं इसके बारे में। इसके बाद देखो, आपदाओं से जन धन की हानि को कम तथा पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव ना हो, इसके लिए आपदा प्रबंधन के साथ जन भागीदारी भी आवश्यक है तथा इसके साथ सूचना तंत्र को प्रभावी बनाना और एक देश का दूसरे देश को वैज्ञानिक एवं तकनीकी सहयोग देना आवश्यक है। ठीक है, यहाँ पर आप दोस्तों बता सकते हो आपदाओं से जो जन धन की हानि होती है और पर्यावरण पर जो प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, इसके लिए क्या है कि जन भागीदारी जरूरी है, यानी हर किसी को एक दूसरे का साथ देने की ज़रूरत है। ठीक है, यहाँ पर सूचना तंत्र हो उसको भी प्रभावी बनाना चाहिए, ठीक है, उसको और इफेक्टिव बनाना चाहिए। साथ ही साथ जो है एक दूसरे, एक देश से दूसरे देश वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग भी देना आवश्यक है, यानी एक देश दूसरे देश को तकनीकी और वैज्ञानिक सहयोग दे सके, राइट। तो ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं ताकि जो किसी भी तरह की आपदा है उससे निपटा जा सके, राइट। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। पर्यावरणीय आपदाओं को रोकना कठिन है, किंतु उचित प्रबंधन से उनके द्वारा होने वाली हानि को अवश्य कम किया जा सकता है। ठीक है, यानी कि जो पर्यावरणीय आपदाएं हैं उनको रोक तो नहीं सकते हम, लेकिन अगर हम उनका प्रबंधन ठीक से करें, उनका, उनको अच्छी तरह से मैनेज करें, तो उनसे जो होने वाली हानि है उनको काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है, राइट। मनुष्यों ने निश्चित रूप से प्राकृतिक आपदाओं का सामना किया है, लेकिन अब भी प्रकृति का क्रोध वैज्ञानिक रूप से उन्नत मानव को काफ़ी हद तक प्रभावित कर सकता है। ठीक है, यानी कि मनुष्य ने प्राकृतिक आपदाओं का तो सामना करते ही चले आ रहे हैं, प्राकृतिक आपदा का सामना किया है, लेकिन अभी भी प्रकृति का क्रोध वैज्ञानिक रूप से उन्नत जो मानव है उन पर काफ़ी प्रभाव डाल सकता है, काफ़ी प्रभाव दे कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों इस तरह से आप कंक्लूड कर सकते हो बहुत ही इफेक्टिव वे में, और आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कैसे इसको बेस्ट पॉसिबल वे में आपको लिखना है, कैसे आप इसको लिखोगे एग्जाम में, राइट। तो इसी तरह से आप बाकी के टॉपिक्स तैयार करते रहिए, और आई होप ये टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में, और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो, राइट फ्रेंड्स। और इसके साथ ही साथ आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हो, यहाँ पर आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन भी मिल जाएगी, राइट। और साथ ही साथ आप सर्च भी कर सकते हो टेलीग्राम पर Studyguru Pathshala, आपको वहाँ से ही मिल जाएगा। ठीक है, लिंक भी इसका डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.